ऐसा लगता है दोस्तों दो साल बाद ज़िंदगी पटरी पर आ गई है। अब करीब करीब सभी ट्रेनें दौड़ने लगी हैं। हम लोग रेल का सफ़र भी खूब करने लगे हैं। ऐसे में आपके पास रेल टिकट से सेविंग करने का मौका भी होगा। ये सेविंग होगी एक खास creditcard की वजह से। IRCTC ने बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ मिलकर ये creditcard लॉन्च किया है। इस कार्ड का नाम है IRCTC bank of Baroda RuPay credit card. अगर आप इस creditcard से दस हज़ार रुपये का रेल टिकट खरीदेंगे तो साढ़े छः सौ रुपये की बचत हो सकती है दोस्तों। और जिन लोगों की टूरिंग जॉब है उनके लिए बचत हज़ारों में हो सकती है। आज हम आपको बताएंगे कि इस creditcard से कौन-कौन से फ़ायदे होंगे और आपके लिए ये कार्ड कितना यूज़फुल है। नमस्कार दोस्तों, मैं Savita Mishra और आप देख रहे हैं चैनल Aapka Paisa. तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं creditcard के बेसिक बेनिफिट की। जैसे बाकी creditcard से आप पहले शॉपिंग कर लेते हो लेकिन पेमेंट बाद में करते हो, उसी तरह इससे भी आप शॉपिंग कीजिए, टिकट खरीदिए, बिजली का बिल पे कीजिए, जो चाहें वो कीजिए। इस सब के लिए तुरंत पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। महीने में एक बार सभी खर्चों को मिलाकर बिल आता है और तब इसका पेमेंट करना होता है। तो दोस्तों, ये था इस creditcard का बेसिक फ़ायदा। लेकिन creditcard से कुछ और तरह के बेनिफिट भी मिलते हैं और ऐसे ही एक बेनिफिट की वजह से ये कार्ड स्पेशल है। जो लोग पहले से creditcard यूज़ करते हैं उन्हें तो पता ही होगा कि creditcard की शॉपिंग वगैरह करने पर रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं। इस रिवॉर्ड पॉइंट के बदले आपको कई तरह के फ़ायदे मिलते हैं। ऐसे ही रिवॉर्ड पॉइंट इस कार्ड में भी मिलते हैं। लेकिन जब रेल टिकट की बात आती है तो फिर भर भर के रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं और इसकी वजह से ही आपको बढ़िया फ़ायदा हो सकता है, हज़ारों रुपए की saving हो सकती है। आइए रिवॉर्ड पॉइंट की इस saving को समझ लेते हैं।
तो दोस्तों, जब आप इस creditcard का यूज़ करके रेल टिकट खरीदते हैं तो आपको ढेर सारे रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं। ये पॉइंट तब और ज़्यादा मिलते हैं जब आप ऐसे वक्त में सफ़र करते हैं जब ट्रेनें ज़्यादा भरी नहीं होती हैं, मतलब जब लीन सीज़न चल रहा होता है। ऐसे वक्त में अगर आप टिकट पर सौ रुपये खर्च करेंगे तो चालीस रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे, यानी दस हज़ार के टिकट पर चार हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट हो जाएंगे। और हाँ, लेकिन अगर पीक सीज़न में टिकट लेंगे तो फिर रिवॉर्ड पॉइंट थोड़ा कम होगा। ऐसे वक्त में सौ रुपये खर्च करने पर सोलह रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे, यानी दस हज़ार के टिकट पर एक हज़ार छः सौ रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे।
दोस्तों, अब आपके मन में तीन सवाल आ रहे होंगे। इन रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू क्या है, इसका यूज़ कहाँ होगा और ये लीन सीज़न और पीक सीज़न की तारीखें क्या हैं। तो सबसे पहले तो हम आपको तारीखें ही बता देते हैं। रेल सफ़र के लिए लीन सीज़न केवल साढ़े चार महीने होते हैं। पंद्रह जनवरी से इकतीस मार्च के बीच लोग सफ़र कम करते हैं, इसलिए ये लीन सीज़न होता है।
इसी तरह दोस्तों 15 जुलाई से 15 सितंबर भी लीन सीजन होता है। इस दौरान सफ़र करने पर आपको ज़्यादा फायदा होगा। इसके अलावा जो समय बचेगा वो पीक सीजन होता है और उसमें रिवॉर्ड पॉइंट कम मिलते हैं, लेकिन उससे भी आपको बढ़िया फ़ायदा हो सकता है। अब आते हैं रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू पर। वैसे आपको ये तो अंदाज़ा होगा ही कि एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू एक रुपए के बराबर तो नहीं होगी, क्योंकि ऐसा हो गया तो 40 रिवॉर्ड पॉइंट के बदले आपको 40 रुपए का फायदा हो जाएगा, यानी 40% का डिस्काउंट। अब ऐसा डिस्काउंट रेल टिकट में संभव नहीं है।
दोस्तों, इस कार्ड के रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू 25 पैसे के बराबर होती है, यानी 40 रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू 10 रुपए के बराबर होगी। इस तरह अगर 100 रुपए के टिकट पर आपको 40 रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको 10 रुपए की saving हुई। इस तरह से इस कार्ड की वजह से लीन पीरियड में सफ़र करने पर आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाता है, जबकि पीक सीजन में ये डिस्काउंट 4% का होता है।
लेकिन इससे पहले कि आपको कोई कंफ्यूजन हो, मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि ये डिस्काउंट आपको तुरंत तो नहीं मिलेगा, बल्कि पहले तो आपको रिवॉर्ड पॉइंट ही मिलेगा। creditcard के स्टेटमेंट में ये लिखा होगा।
इनका फ़ायदा लेने के लिए आपको इन रिवॉर्ड पॉइंट को ट्रेवल पॉइंट में बदलना होगा। चार रिवॉर्ड पॉइंट के बदले आपको एक ट्रेवल पॉइंट मिलेगा। इस ट्रेवल पॉइंट को आप अगले टिकट में यूज़ कर सकते हैं। आपके पास जितने ट्रेवल पॉइंट होंगे उतना डिस्काउंट अगले टिकट में मिल जाएगा। इस तरह अगर आप किसी साल कुल दस हज़ार रुपये के रेल टिकट लेते हैं और वो सभी रेल टिकट लीन सीज़न के होते हैं तो फिर आपको एक हज़ार रुपये का फ़ायदा होगा। वहीं अगर टिकट पीक सीज़न के हुए तो फिर चार सौ रुपये का फ़ायदा होगा। लेकिन दोस्तों, ये फ़ायदा इतना भी आसान नहीं है। इसके लिए कुछ नियम कायदे भी हैं और एनुअल फीस भी लगती है। इस कार्ड के लिए आपको हर साल साढ़े तीन सौ रुपये एनुअल फीस भी देनी होती है। इसलिए अगर आप दस हज़ार का टिकट लेते हैं और आपको एक हज़ार रुपये का फ़ायदा दिख रहा है तो उसमें से साढ़े तीन सौ रुपये घटा दीजिए। इस तरह आपको साढ़े छः सौ रुपये का फ़ायदा होगा। वहीं अगर टिकट पीक सीजन के हुए तो फ़ायदा केवल पचास रुपये का होगा। खैर दोस्तों, इस कार्ड से कुछ और भी फ़ायदे हैं। जैसे अगर आप इस कार्ड का यूज़ करके डिपार्टमेंटल स्टोर या ग्रॉसरी की शॉपिंग करेंगे तो हर सौ रुपये पर चार रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे, यानी समझिए कि एक परसेंट का डिस्काउंट हो जाएगा। दूसरे सभी तरह के खर्च पर दो रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे, मतलब आधा परसेंट का बेनिफिट हो जाएगा।
इसके अलावा इस कार्ड की वजह से आपको स्टेशन पर बने IRCTC लाउंज का मुफ्त यूज़ करने का मौका भी मिलेगा। आप साल में चार बार ऐसे लाउंज का यूज़ कर सकते हैं। इस कार्ड का यूज़ करके अगर आप पेट्रोल या डीजल भरवाएंगे तो फ्यूल सरचार्ज में भी छूट मिलेगी। ये कार्ड एक परसेंट फ्यूल सरचार्ज को माफ़ कर देगा। इसके लिए फ्यूल का पेमेंट पाँच सौ रुपये से तीन हज़ार रुपये के बीच का होना चाहिए। इस कार्ड में कुछ सुविधाएं केवल शुरू में ही मिलेंगी, जैसे अगर आप कार्ड लेने के 45 दिन के अंदर एक हज़ार रुपये का सिंगल पेमेंट करेंगे तो एक हज़ार बोनस रिवॉर्ड पॉइंट भी मिल जाएंगे, मतलब ढाई सौ रुपये का फ़ायदा हो जाएगा। इसी तरह 21 जनवरी 2022 से 20 मार्च 2022 के बीच आपके पास रिवॉर्ड पॉइंट के बदले कैशबैक लेने का ऑप्शन भी होगा।
दोस्तों, इसके अलावा भी कुछ और सहूलियतें हैं, लेकिन वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं हैं। अब हम बात करेंगे इस creditcard के नियम और कायदों की। creditcard से जुड़ी एक इंफॉर्मेशन फर्स्ट टाइम यूज़र के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, creditcard का बिल ड्यू डेट के पहले जमा करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इसका बिल टाइम पर जमा नहीं करेंगे तो फिर आपको ऊंचा ब्याज देना होगा, लेट पेमेंट फीस लगेगी और इस सब पर 18% का जीएसटी भी लगेगा और ये सब मिलाकर काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। तो हो सकता है आप 2-3 साल में जितना रिवॉर्ड से कमाएं उससे ज़्यादा का नुकसान लेट पेमेंट की वजह से हो जाए। इस कार्ड की अगली शर्त, दोस्तों इस कार्ड में आपको train ticket बुक करने पर अच्छा रिवॉर्ड मिलता है, लेकिन इसके लिए टिकट की बुकिंग IRCTC की वेबसाइट या मोबाइल ऐप पर करना होगा। कहीं और से रेल टिकट बुक करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। तीसरी शर्त यह है कि टिकट बुक करने पर तभी रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा जब यात्रियों की लिस्ट में कार्ड होल्डर का नाम भी होगा। मतलब आप दूसरों के लिए टिकट खरीद कर रिवॉर्ड पॉइंट नहीं कमा सकते हैं। इसके अलावा इस रिवॉर्ड पॉइंट का फ़ायदा भी अपने ही ट्रेवल के लिए हो सकता है, दूसरे के सफ़र के लिए नहीं। रिवॉर्ड पॉइंट भी यात्रा खत्म होने के पाँच दिन बाद ही आपके अकाउंट में आएंगे और जो यात्रा कैंसिल हो गई है उस पर कोई रिवॉर्ड पॉइंट नहीं मिलेगा। एक और बहुत खास शर्त है, सेकेंड क्लास या स्लीपर क्लास में ट्रेवल करने पर आपको कोई रिवॉर्ड पॉइंट नहीं मिलेंगे। ये reward point first AC, second AC, third AC, chair car और एग्जीक्यूटिव क्लास के लिए ही मिलेंगे। आइए अब बात करते हैं इस कार्ड के फीस की। दोस्तों, ये फ्री कार्ड नहीं है। पहले साल ही आपको इस कार्ड के लिए पाँच सौ रुपये देना होगा। ये पाँच सौ रुपये आपके पहले बिल में चार्ज कर लिया जाएगा। इसके बाद अगले हर साल के लिए साढ़े तीन सौ रुपये का एनुअल चार्ज लगेगा। हम आपको बताते हैं दोस्तों कि ये कार्ड कौन-कौन ले सकता है, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है।
सबसे पहला तो इसके लिए आपको भारतीय नागरिक होना चाहिए। दूसरा, आपकी कमाई एक लिमिट से ज़्यादा होना चाहिए। अगर आप सैलरीड हैं तो साल भर में आपकी सैलरी कम से कम तीन लाख साठ हज़ार रुपये होनी चाहिए, मतलब महीने के कम से कम तीस हज़ार रुपये सैलरी होनी चाहिए।
अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो फिर आपकी सालाना कमाई कम से कम चार लाख अस्सी हज़ार होनी चाहिए, मतलब महीने के चालीस हज़ार होनी चाहिए। उम्र को लेकर भी इस कार्ड में शर्त है। इस कार्ड को पाने के लिए आपकी उम्र 25 से 50 साल के बीच होनी चाहिए।
आइए अब हम आपको बताते हैं कि इस कार्ड के लिए Apply करने के लिए आपको कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट जमा करने होंगे। सबसे पहले आपको पैन कार्ड की फ़ोटोकॉपी जमा करना होगा।
उसके बाद अगर आप सैलरीड हैं तो पिछले तीन महीने का बैंक स्टेटमेंट लगेगा।
अगर सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो फिर पिछला इनकम टैक्स रिटर्न जमा करना होगा। इसके बाद आपको अपने करंट एड्रेस का प्रूफ भी देना होगा। इसके अलावा अगर आप सैलरीड हैं तो कंपनी का आईडी कार्ड की कॉपी भी जमा करनी होगी। इसके अलावा एक फ़ोटो भी लगेगी। कार्ड के लिए Apply करने के लिए आपको bobfinancial.com website पर जाना होगा। एप्लीकेशन पेज का डायरेक्ट एड्रेस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको काफ़ी जानकारी मिली होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।